जवेद मियादाद नामवर्स साबक क्रिक्टर जवेद मियादाद 12 जून 1957 को क्राची में प्यदा हुए यनि 2017-12 जून को वो 60 साल के उचके है इस आलमी शूनत याफता बैटस्पान का दौर 1975 से लेके 1996 पर महीद है वो पकस्णनी कौमी क्रिक्टर टीम के कप्तान भी रहे चाहे वो 1986 में शार्जा का चक्का हो या आलमी कप उनिस सो बन्वे के समी फैनल और फैनल उन मकाबलों को बला कौन सा पकस्तान नहीं बूल सकता है मियादाद ने 1986 में शार्जा में एक बड़ा कार्णमा जाम दिया कि वो शुहरत की बलंदियों पर पहुँच गे भारत के खलाब शार्जा काप के फैनल मैच में आखरी बाल पर छक्का लगा कर पाकस्तान को यादगार फता दलाई लेजन्ड बैट्समन जुएद मियादाद ने 1992 के वर्ल्ड कप में भी कौमी टीम की फता में एहम करदार अदा किया 1976 में उन्होंने न्यूजिलेंड के खलाब टेस्ट डेबियो किया पहले ही मैच में 163 रंज की इंग्स ने उन्हें पाकस्तानी मिडल आर्डर का लाजमी हिसाब बना दिया जुएद में अदाद 8832 रंज बनाकर पाकस्तान के काम याबतरीन टेस्ट बल्ले बाजों में से एक हैं और उन्होंने 30 सेंचरियां और 43 फिफ्टीज बनाई और 233 एक रोजा मैचों में उन्होंने 7382 रंज और 6 सेंचरियां और 50 फिफ्टीज की मद्द से बनाए तवीर अरसे तक टेस्ट मैच पाकस्तान की जानफ से सबसे ज्यादा रंज बनाने का अजाज जवेद मियादाद का नाम आता है जिसे यूनस खान ने 10,000 रंज बनाकर तोड़ा था जवेद मियादाद का एहम तरीन अजाजी है कि उन्होंने क्रिक्कट के 6 वर्ल्ड कप मकाबलों में शिर्कत की दुनिया बर में ये अजाज अभी तक किसी क्रिक्टर को हासल नहीं हो सका पाकस्तानी टीम के सबसे कम उमर कप्तान का सहरा भी जवेद मियादाद के साल है जवेद मियादाद ने 1906 के आलवी कप के बाद इंटरनेशनल क्रिक्कट को खैर बात क्या दिया जवेद मियादाद ने दुबारा पाकस्तानी टीम की कोचिंग संभा ली नेकर बतोर बैट्समर्ण वो जितने कामजाब थे कोचिंग में वैसी कामजाबी हासल ना कर सके کرिकٹ खेल जुहेंअद॥ जायल मियादाद का फैमली खेल है क्योंकि ने के बाई, अनवर मियादाद, स्वेल मियादाद और वशीर मियादाद भी क्रिक्ट खेल चुके हैं और उनके बतीजे फैसल इकवाल भी टेस्ट क्रिक्टर है जो एद्मियादाद ने जो शादी की उनकी वाइफ का नाम है ताहरा सैगल जो के बेटी है खालत सैगल की और उनकी मदर इनला का नाम है फरीदा हयात उन्होंने ये शादी 1980 में की और उनके दो बेटे और एक बेटी हैं जो एद्मियादाद के एक बेटे जो जनेद्मियादाद हैं उनकी शादी मारख इबराहीम से हुई है मारख इबराहीम इंडिया के मशूर परसनलिटी दोद इबराहीम की बेटी है जो एद्मियादाद नात भी बढ़ते हैं और उन्होंने पकसान गेक टेल्वीजन जीयो के लिए नात भी अपनी रिकार्ट की हुई है और वो अपनी जिन्दगी हसी खुशी गुजार रहे हैं करिक्ट के लिए खिर्मात अंजाम देते रहें और इसी तरह क्रिक्टर के जाने वालों की साथ जुड़े रहें तक्यू